अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे Murgh Musallam. तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। इसके लिए हम लेंगे एक पूरा होल चिकन और ये वेट में करीब डेढ़ किलो है। चिकन को हमने अच्छे से धो लिया है और पानी निकाल दिया है इसका। इस तरह से ब्रेस्ट साइड हम कट्स लगा लेंगे और इस तरह इधर के मीट थोड़ा सा आ, मोटा होता है तो इसलिए हम कट्स लगाने से मसाले अंदर तक पहुंच जाएंगे, चिकन के पीसेस हमारे फीके नहीं लगेंगे। और थोड़ा सा हम ये लेग साइड भी हल्का सा कट लगा लेंगे। अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए एक बड़े से बोल में हम चार टेबल स्पून के करीब दही लेंगे और एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे भर के, एक छोटा चम्मच ज़ीरा पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और एक छोटा चम्मच चाट मसाला पाउडर। और ये एक से दो टेबल स्पून के करीब हम कसूरी मेथी डालेंगे और एक चम्मच भर के हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है और थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे, इससे चिकन का कलर काफ़ी अच्छा आएगा। या आप ऑप्शनल है, ये स्किप कर सकते हैं आप इसे। नमक डाल देंगे और एक सा नींबू का रस डालेंगे हम और इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फेंट लेंगे। अब हम इस मसाले को अच्छे से एक चिकन के ऊपर रब करेंगे। पूरा कट्स के अंदर अंदर तक भी हमें लगाना है चिकन के। इस तरह से पूरे चिकन पे हम मसाले को रब कर लेंगे। मसाले को हम अंदर अंदर भी लगा लेंगे। मसाले को हम लगा करके फ्रीज़ में पाँच से छः घंटे के लिए हम रख देंगे या ओवरनाइट इसे आप रख सकते हैं। और ये हमने मसाले को लगा करके निकाल दिया है फ्रीज़ से। अब इस ये हमारे पास चार अंडे हैं उबले हुए, जिसमें से हम दो अंडे इस्तेमाल करेंगे, इसके पेट के अंदर डालेंगे और दो गार्निशिंग में इस्तेमाल कर लेंगे। अब चाहे तो तीन अंडा डाल सकते हैं इसमें, या कुछ ड्राई फ्रूट्स भी आप इसमें फ्राई करके डाल सकते हैं, लेकिन ड्राई फ्रूट्स को मैं नहीं डाल रही हूँ। और इस तरह से किसी धागे से इसके पैर को इस तरह से हम बांध देंगे लेग्स को, ताकि फ्राई करते समय आराम से ये फ्राई हो जाए, प्रॉब्लम ना हो फ्राई करने में। और ये इस तरह से हम टूथपिक लगा देंगे ताकि अंडे हमारे ये बाहर ना निकल जाए फ्राई करते समय। अब चिकन को हम चलते हैं फ्राई करते हैं इसे। तो एक कढ़ाई में हमने दो से दो टेबल स्पून के करीब ऑयल गरम कर लिया है। या आप किसी नॉन स्टिक तवे पे या किसी नॉन स्टिक कढ़ाई में आप इसे डाल करके फ्राई कर सकते हैं। और सारे बचे हुए मसाले को हम इसके ऊपर डाल देंगे।
शुरू में हमें हाई फ्लेम पे इसे कुक करना है। अब इसके साइड को हम चेंज कर देंगे और ये देखिए इस तरह से मार्क्स आ चुके हैं इस पर। तो अब चाहे तो इसे हम ढक करके लो फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पर इसे हम कुक करेंगे ताकि चिकन हमारा अच्छे से थोड़ा बहुत गल जाए और थोड़ा बहुत कसर इसको ग्रेवी के साथ पकाने में पूरी हो जाएगी, कुक हो जाएगा। चिकन को स्मोकी फ्लेवर देने के लिए हमने एक एल्युमिनियम फॉइल लिया है या कटोरी ले लें और इस पे इसके ऊपर हम दहकता हुआ कोयला रखेंगे जिसे हमने गैस पे दहका लिया है और इसके ऊपर थोड़ा सा घी या बटर डाल दें और इसे हम फ़ौरन ही बंद कर देंगे ढक्कन से और इसे छोड़ देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। इसमें स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा और इसे हम बाद में निकाल देंगे। अब हम ग्रेवी के लिए कुछ मसाले तैयार करेंगे। 10 से 12 हम काजू को रोस्ट कर लेंगे हल्का सा, 2 चम्मच खसखस को भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और लास्ट में हम 3 से 4 टेबल स्पून के करीब थोड़ा सा नारियल का बुरादा रोस्ट करके हल्का सा इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। अब उसी पैन में हम कुछ खड़े मसाले रोस्ट करेंगे। एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, 4 से 5 लौंग और 4 से 5 ही हम इसमें छोटी इलायची भी डालेंगे। एक चौथाई हिस्सा जावित्री का फूल डालेंगे और आधा चम्मच के करीब काली मिर्च डाल देंगे और इन सभी मसालों को हल्का सा रोस्ट करेंगे। लास्ट में हम डालेंगे 1 चम्मच के करीब ज़ीरा और इन सभी मसालों के साथ हम इसे भी हम हल्का सा रोस्ट करेंगे और हल्की सी जब खुशबू आने लगे तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और एक किसी बर्तन में हम निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए। अब हम इसे पेस्ट बनाएंगे इन मसालों का, जो हमने खड़े मसाले रोस्ट किए थे उसे डाल देंगे और नारियल और खसखस और काजू का काजू भी डाल देंगे। ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसका हम पेस्ट बना लेंगे फाइन सा। और ये हमने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। और ये हमारे पास 250 ग्राम के करीब ये प्याज है। प्याज को हमने इस तरह से स्लाइस में काट लिया है। ये प्याज को हमने फ्राई कर लिया है। और एक कढ़ाई में हम 2 से 3 टेबल स्पून के करीब ऑयल गरम करेंगे और इसमें हम 2 ही टेबल स्पून के करीब घी भी गरम कर लेंगे। ऑयल हमारा गरम हो चुका है, घी और ऑयल जो हमने डाला था। अब इसमें हम 1 टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और साथ ही में हम थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे ताकि अच्छे से मसाला हमारा फ्राई हो जाए, लहसुन अदरक का पेस्ट जले ना। लहसुन अदरक के पेस्ट को हम हल्का सा फ्राई करेंगे और इसमें हम 2 छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और 1 चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है और 1 चम्मच ही हमने इसमें कश्मीरी मिर्च डाला है। इससे कलर बहुत अच्छा आएगा ग्रेवी का।
और जो हमने पेस्ट बना के डाला था वो डाल देंगे और साथ में हम इसमें दही भी डाल देंगे। एक चौथाई कप के करीब हमने दही भी डाल दिया है इसमें। और इन सभी चीज़ों को हम डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये थोड़ा से दूध में हमने केसर के धागे, सात से आठ केसर के धागे को भिगो लिया था, इसे डाल देंगे। और ये हमने प्याज फ्राई की हुई जो थी उसे भी डाल दिया है। अब इस मसाले को हम लो फ्लेम पे ढक करके हल्के आंच पे हम फ्राई करेंगे मसाले को जब तक इसमें से तेल ना अलग हो जाए। और ध्यान रहे कि गैस का फ्लेम लो ही रखें क्योंकि मसाला ये नीचे से लगने लगता है क्योंकि इसमें काजू का पेस्ट और डाला हुआ है। तो बीच-बीच में इसे चलाते हुए हम फ्राई करेंगे मसाले को। एक बार फिर से हम अच्छे से मसाले को भून लेंगे चलाते हुए। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसकी ग्रेवी को हमें थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है। और इसमें हम अब डाल देंगे ये पूरा चिकन फ्राई किया हुआ। इसके ऊपर ये मसाला भी डाल देंगे जो इसमें हमने फ्राई किया था। और ग्रेवी को हम इसके ऊपर, चिकन के ऊपर डाल देंगे इस तरह से। अब इसे हम ढक करके 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पे कुक कर लेंगे। चिकन अच्छे से हमारा गल जाने के बाद अब हम ढक्कन खोल लेते हैं क्योंकि चिकन हमारा आधा से ज़्यादा पहले ही गल चुका है और बाकी इसमें गल चुका होगा। अब इसके ऊपर हम थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया डाल करके सर्व करेंगे। और जो बाकी बचे हुए दो अंडे थे इसे भी हम काट के सर्व कर लेंगे इसी पे। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।